Hello Friends, Hi I'm Vanna and Welcome Back to my channel So हम सबको पताए कि गर्मी यानी समर स्टार्ट हो गया है और समर में स्किन की बहुत सारी प्रोब्लम्स होनी स्टार्ट हो जाती है जैसे कितना भी हम संस्क्रीम क्यों ना लगाए हमें संटेन तो हो ही जाता है और जितना संटेन जल्डी होता है उसको निकालना उतना ही मुस्किल हो जाता है और हमें बहुत सारी स्किन की प्रोब्लम्स जैसे रेसी, स्किन रेड हो जाती है स्किन में छोटे-छोटे दाने हो जाता है एकने की प्रोब्लम्स हमारा जो फेस से वो डल हो जाता है हमारा face का डल बिल्कुल ही चला जाते हैं तो ऐसी बहुत सारी skin problem हो जाती है तो summer में glowing skin और इन सब skin problems को ठीक करने का आज में आपको एक face mask बताऊंगी चोपकी skin को cooling effect भी देगा और glow भी वापस लाएगा तो चलिए बीना time waste कि ये face pack बनाना start करते हैं बट उससे पहले आप सबको पताए कि अगर आप चैनल में नहीं हो और अभी तक में इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो red कलन का subscribe दिखावा बटन होगा उसको दबा दीजिए और हाँ bell बटन को भी ज़रूर दबाना नहीं तो उसको बुरा लगे गया उसे क्लिक करने से आपको मेरे नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलेगी और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पहेएगी और हाँ आप मुझे इंस्टाकरम में भी फोलो कर सकते हैं नीचे आपको सारी लिंक मिल जाएगी So now let's start the video तो गर्वी में हमें सबसे जादा थंडग चाहिए होती है तो पहला जो हम इंगिजियन्स लेंगे वो है थंडा दही यानि आपको यहाँ पे थंडा दही यानि थंडा योगर्ट लेना है और आउन एक से डेट टेबल स्पून अब मैं आपको बतादी में नहीं हाँ पर क्यूं लिया है दई लिकोज वो स्किन से संबन को संटेन को आराम से निकालता है फेस पर अगर आपको बलेमिसिस और पिग्मेंटेशन है तो उसको भी ठीट करता है फाइन लाइन रिंकल्स को भी दूर करता है और मोस्ट इंपोर्टन फिंग हमारे स्किन टोन को लाइक करता है नेक्स हम एक करेंगे वन टेबल स्पून क्यूकुम्बर जूस यानि खेरे का जूस आप खेरे का ज्यादा जूस बना कर स्टोड भी कर जकते हैं जब ज़रूरत हो तब आप उसे यूज कर सकते हैं विकुम्बर हमारी स्किन को पूलेंग यानि ताजकी देता है स्किन को हाइडरेट रखता है स्किन की इरिटेशन, रेड़नेस, स्वेलिंग को दूर करता है और डार्सरतल को भी कम करता है नेक्स हम एड़ करेंगे हनी वनफोर्स टेबल्स को हनी एक एक एंटि बेक्टेरियर प्रोपर्टी सोती है तो एकने वालों के लिए बेस्ट है तो आप एकने पर डायेकली भी इसे लगा सकते हैं हमारा कमपलेक्शन बूस्ट करता है और बढ़्ती उम्रके मार्स को भी हलका करता है और ये भी हमारी स्कीन में ग्लो एक करता है और अब इन सब चीजों को बाइन करने के लिए हम एड़ करेंगे यहाँ पर ग्रेम फ्लो जो सारी चीजों को अच्छे से बाइन करेगा और स्मूथ पेस बनाएगा से मिक्स कर लीजिए तो नाव इस एप्लिकेशन टाइम आप ब्रस की हेल्प से या तो कोटन बोल की हेल्प से पूरे फेस पर इसे एपलाई कर सकते हैं एपलाई करने के बाद 15 मिनित के लिए आपको ऐसा ही रहने देना है दिन आपको इसे ठंडे पानीशे वोश कर लेना है धोने के तूरन पादी आपको आपकी स्किन में फरक दिखाई देगा स्किन बहुती सॉफ एंड चमक रही होगी और नेच्रल ग्लो आपके फेस पे होगा यहाँ पर मैंने फेस पर कुछ नहीं लगाया है सीवाई लिपस्टिक के तूर आप देख सकते हो वोश करने के बाद मेरा फेस एक इनेच्रल ग्लो है और यह फेस मास ओल स्किन टाइप वालो के लिए स्मूटेबल और बहुत में एंग हुमन इसे लगा सकते है आप लिक मे इसे तीन बार लगा सकते हो इसमें कोई ऐसे इंगिनीम्स मेने एक नहीं किये है जो हमारी स्किन को नुखसान दे तो आप इसे ज़रूर लगा सकते हो और इसे लगाने के बाद आपको इंसल्ट आपके फेस में परक नजर दिखाए देगा तो इसे घर पर ज़रूर पेस को मॉश्यरेज रखने के लिए लाज कहीं दिनों से मुझे बहुत सारी ऐसी कमेंट्स आ रही थी कि प्लीज मेरी स्किन सेंसिटिव है मुझे कुछ तूट नहीं करता कोई अच्छी से क्रीम बताए मेरी स्किन बहुत सेंसिटिव है तो मैं हिमालया बेबी क्रीम ट्राइ कर सकते हो दवपी या तो जो संट की भी बेबी क्रीम आप ट्राइ कर सकते हो इसमें पैरा भी नहीं है उसमें मिनरील ऑल भी नहीं और यह क्लिजिकली टेस्टेड है तो हमारी स्किन के लिए यह बहुत ही बैनीफिशिल रहेगी तो यह ता मेरे आज का छोटासा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस घर्मी की सीजन में आप ये फेस फिक ज़रूर ट्राई किजें और मुझे नीचे कमेंट बुक में आपका रिव्यू ज़रूर लिखिए तो अगर आपको कोई क्वेशन या स्वेडियो तो आप मुझे नीचे कमेंट पी कर सकते हो तो इसे ल